कुमार, सोमवार को अब फिर से सुनवाई होगी। इस बीच मुस्लिम पक्ष का कहना है, अंजुमन इंतजामिया का कहना है कि भाई रिपोर्ट सार्वजनिक ना किया जाए, तो सोमवार को क्या कुछ बड़ी बातें हो सकती हैं, आप बताएँ।
देखिए आशुतोष, सोमवार को सबसे पहले तो वो सुनवाई जो है वो आगे बढ़ने वाली है सेवन इलेवन पर, मेंटेनेबिलिटी पर, लेकिन उसके सुनवाई की तुरंत बाद इस बात पर भी अदालत चर्चा करेगी कि जिस बात की मांग इंतजामिया कमेटी ने की है या जितेंद्र सिंह बिसेन जो कि हिंदू पक्ष के याचिकाकर्ता हैं, वकील हैं, उन्होंने अपनी तरफ से की है कि इस सर्वे रिपोर्ट की जो वीडियोग्राफी है और फोटोग्राफ्स है इसे सार्वजनिक ना होने दिया जाए।
हम्म।
देखिए, चूंकि एक हफ्ते का टाइम दिया हुआ है और एक हफ्ते में दोनों पक्षों को इस वीडियो और सर्वे को, photographs को देख करके अपनी आपत्तियां देनी है, खास करके जो, जो, जो मुस्लिम पक्ष है उसे अपनी आपत्तियां रखनी है, क्योंकि तभी ये तय होगा कि आखिर आगे ये केस कैसे बढ़ेगा। ऐसी स्थिति में एक दिन पहले इस बात की मांग करना कि इसे सार्वजनिक ना होने दिया जाए किसी भी तरीके से, आ, मुझे लगता है इस पर अदालत फैसला करेगी।
जी।
लेकिन हिंदू पक्ष भी है, वो लगातार मांग कर रहा है कि इस पर इसे सार्वजनिक होने दिया जाए। तीस तारीख को यह बात साफ हो जाएगी कि क्या ये सार्वजनिक हो सकता है या नहीं। लेकिन एक बात जोड़ दूं कि जो रिपोर्ट थी, जैसे जो सर्वे रिपोर्ट है, सर्वे रिपोर्ट पक्षकारों को दी गई, सर्टिफाइड कॉपी दी गई और वो सार्वजनिक हो गई, तो ये सर्वे रिपोर्ट का ही हिस्सा है, वो लिखित में है और ये फोटो और वीडियो है। ऐसी स्थिति में एक रिपोर्ट को सार्वजनिक होने देना और उसकी वीडियो और photographs को रोक देना, ये मुझे लगता है कि शायद संभव नहीं है। लेकिन आ, कोर्ट से इस बात की गुहार लगाई गई है। अब देखना है कि कोर्ट इस पर कहता क्या है। आशुतोष।
बहुत बहुत शुक्रिया अभिषेक, इस पर जानकारी हम तक और दर्शकों तक साझा करने के लिए।